वहीं कोटा में मेडिकल कॉलेज में सफाई कर्मियों ने वेतन भुगतान और पीएफ राशि की मांग को लेकर के काम का बहिष्कार कर दिया। इस दौरान कर्मचारियों ने अस्पताल परिसर में धरना प्रदर्शन देते हुए ठेकेदार के खिलाफ जमकर के नारेबाजी भी की, जिसके बाद से अस्पताल अधीक्षक चंद्रशेखर सुशील अन्य डॉक्टर प्रदर्शन स्थल पर पहुंचे और कर्मचारियों से समझाइश कर मामले को शांत कराया। बातचीत के दौरान सफाई संविदा कर्मचारियों ने बताया कि ठेकेदार कर्मचारियों के पीएफ खाते में जमा नहीं कराते हैं। इसी बीच को लेकर के सफाई कर्मचारियों में आक्रोश का माहौल बना हुआ है, जिस पर मेडिकल कॉलेज अधीक्षक ने आठ दिनों में पीएफ राशि और बकाया भुगतान दिलाने का आश्वासन दिया है। तो सफाई कर्मचारियों की तरफ से धरना प्रदर्शन हालांकि किया गया, लेकिन फिलहाल समझाइश करने के बाद से अस्पताल अधीक्षक जब समझाइश करने पहुंचे तो उन्होंने आठ दिनों का समय मांगा और कहा कि जो बकाया वेतन है, साथ ही जो पीएफ उनका अभी तक जमा नहीं हुआ है, वो आठ दिनों के भीतर ही जमा करवा दिया जाएगा।
ठेका हमने जून से चालू कर दिया था दूसरे को, पहले वाला भी गड़बड़ कर चल के भाग गया, उसका ठेका हमने निरस्त किया फिर बाद में, और उसका पेमेंट मेरे पास अभी पड़ा हुआ है, वो लेने नहीं आ रहा। उसके लिए पहले वाले के लिए मैं आज ही लेटर लिखूंगा पीएफ डिपार्टमेंट को, ताकि पीएफ डिपार्टमेंट कितना कितना उसका होता है नहीं होता है, उसके बाद में उसको पीएफ डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिस जाए कि ये कार्य मैं करूंगा उसके पहले वाले के लिए, और उसको किसी भी तरह से बेदखल करें हम, ताकि वो कहीं काम नहीं ले सके। इस वाले ठेकेदार की बात है, इसमें बीच में एक आदमी दूसरा था और हम तो सोच रहे थे वही ठेकेदार है, पर अल्टीमेटली क्या वो पूरा पेमेंट नहीं देता था, और इवन उसने अभी तक भी पीएफ नहीं डाला, अभी मात्र तीस या पैंतीस लोगों का पीएफ डाला है, जबकि यहाँ एक सौ दस लोग काम कर रहे हैं। मैंने उसको अभी इनके सामने बात की है, उसको।
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए India News के साथ। नमस्कार।